हलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको ये वताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo X90 Android फोन में आप जो है टच वाइबरेसन सेटिंग को आपना इनेबल कैसे कर सकते हैं यानिकि आन कैसे कर सकते हैं ठीक है और ये टच वाइबरेसन सेटिंग जो है इनेबल होने के ब sound and vibration पर आपको select करना है आप sound and vibration के इस page में आपको सबसे नीचे ये option मिलेगा ये टच वाइबरेसन का ठीक है टच वाइबरेसन इस option के ठीक सामने जो बटन दे रहा है इस बटन को आपको tap करना है तो ये बटन आपका blue color में इस तरीके से on हो जाएगा ठीक है यानि कि आपक बटन को टच करेंगे तो आपका mobile phone जो है वाइबरेट करेगा ठीक है वाइबरेसन क्रियेट होगा आपके mobile phone से ठीक है जब भी आप किसी भी option यह बटन को टच करेंगे तो इस तरीके से काम करती है आपके phone में अब मैं आपको इस setting को ढूंड़ने का एक shortcut तरीका भी बता द करना है और यहाँ पर आपको search bar में type करना है setting का name touch vibration ठीक है यहाँ पर हम type कर देते हैं touch vibration इस तरीके से तो आपको नीची की side option दिखाई नहीं देगा इस बात का आपको ध्यान रखना है तो चलिए वीडियो को आगे continue करते हैं जब यह नीची की side option शो हो जाता है इसे आपको select करना है इससे क्या होगा आपका while phone आपका directly इस setting page में आपको लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा इस तरीके से तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का